Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, क्या आपको ये पता है कि एक लीटर petrol और एक लीटर डीजल में petrol पंप डीलर का कितना कमीशन होता है? petrol पंप के मालिक एक लीटर petrol में कितना पैसा बचाते हैं? खैर, ये तो मैं आपको आगे इस वीडियो में बताने वाला हूं, लेकिन मैं चाहता हूं कि उससे पहले आप गेस करो, आप इस वीडियो में कमेंट करो और मुझे बताओ और बाकी के व्यूअर्स को भी बताओ कि आपको क्या लगता है कि petrol पंप मालिक का कितना मार्जिन होता होगा। देखते हैं कितने लोग जो एक्चुअल अमाउंट है उसके आसपास का सही जवाब देते हैं। और इस वीडियो में आपको इसके अलावा और भी जानकारी देने वाला हूं कि कैसे पचास रुपए प्रति लीटर में आने वाला कच्चा तेल जब रिफाइन होके petrol या डीजल बनके हम जो कंज्यूमर्स हैं उन तक पहुंचता तो कैसे वो 100, 110, 120 रुपए प्रति लीटर तक का हो जाता है। एक लीटर petrol में हम सेंट्रल गवर्नमेंट को कितना Tax देते हैं, एक लीटर petrol में हम स्टेट गवर्नमेंट को कितना Tax देते हैं और क्यों अलग-अलग राज्यों में petrol और डीजल का जो प्राइस है वो अलग-अलग होता है। ये सब मैं आपको आगे इस वीडियो में बताने वाला हूं। वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर ले। अब फिर देखिए, मैं आपको डेटा बताता हूं। मैं आपको 7 अप्रैल 2022 का जो डेटा है उसके अकॉर्डिंग सब कुछ बताने वाला हूं। तो 7 अप्रैल 2022 को जो इंटरनेशनल प्राइस था एक बैरल कच्चे तेल का, तो वो था 103.48 डॉलर। और 7 अप्रैल को ही जो एक डॉलर के मुकाबले जो इंडियन रुपीज है वो था 75.8 रुपीज। तो अगर हम लोग एक बैरल जो कच्चा तेल है जिसका प्राइस था 103.48 डॉलर, तो उसे हम लोग इंडियन रुपीज में कन्वर्ट कर दे तो रिजल्ट आता है 7844 रुपीज। यानी कि एक बैरल कच्चे तेल का जो बैरल है उसे इंडिया में मंगाने के लिए हमें सात हजार आठ सौ चौवालीस रुपए खर्च करने पड़ रहे थे। 7 अप्रैल 2022 का ये डेटा है, ठीक है। अब एक बैरल में टोटल एक सौ उनसठ लीटर कच्चा तेल होता है। अगर हम लोग इसे इंडियन रुपीज में कन्वर्ट कर दे तो हम लोग एक लीटर का अगर निकाले तो एक लीटर कच्चा तेल इंडिया में आने के लिए हमें 49.33 रुपीज इतना खर्च करना पड़ रहा था। अब मैं आपको सेम 7 अप्रैल का ही एक शहर का एग्जाम्पल ले लेता हूं, मैं दिल्ली का एग्जाम्पल लेता हूं। दिल्ली को 7 अप्रैल को वहां पे जो petrol का प्राइस था वो था एक सौ पांच रुपए इकतालीस पैसे। अब आपके लिए ये जानना इंटरेस्टिंग रहेगा कि कैसे उनचास रुपए तैंतीस पैसे प्रति लीटर वाला कच्चा तेल जब रिफाइन होके petrol और डीजल बन के हम कंज्यूमर्स तक आता है तो वो 105, 110 या 120 रुपए प्रति लीटर का हो जाता है। ये मैं आपको वो भी बता देता हूं। तो कच्चा तेल तो हो गया एक लीटर का उनचास रुपए तैंतीस पैसे। उसके बाद जो ओएमसी की प्रोसेसिंग कॉस्ट हम लोग जोड़ लेते हैं, यानी कि जितनी भी ऑयल मार्केटिंग कंपनीज हो गई, चाहे Indian Oil, Hindustan Petroleum, Bharat Petroleum, Reliance, इन सब का जो प्रोसेसिंग कॉस्ट जिसमें शामिल है फ्रेट, रिफाइनरी प्रोसेसिंग का cost, refinery margin, OMC margin, logistic, operational cost, इन सबको जोड़ ले तो एक लीटर के लिए ये हो जाता है सात रुपए पच्चीस पैसे। और इन दोनों का हम लोग जोड़ देंगे तो फिर जो फ्यूल का प्राइस आ जाता है, यानी petrol का जो प्राइस आ जाता है वो आ जाता है छप्पन रुपए अंठावन पैसे प्रति लीटर। अब इतने में जो petrol है वो बन के रेडी हो चुका है और अब वो जो रिफाइनरी है वहां से चल चुका है petrol पंप के लिए। अब देखो बीच में हम क्या-क्या टैक्सेस देते हैं। सबसे पहले अगर हम सेंट्रल गवर्नमेंट के जो Tax है उसकी ही बात कर ले तो वहां पे मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो EXCISE DUTY प्लस जो रोड सेस है as charge by central government, ये है सत्ताईस रुपए नब्बे पैसे। यानी कि अभी हम एक लीटर petrol में जो सेंट्रल गवर्नमेंट, जो केंद्र सरकार है, उसे सत्ताईस रुपये नब्बे पैसे EXCISE DUTY दे रहा है। और यहाँ पे मैं क्लियर करना चाहूँगा कि जो EXCISE DUTY है वो पिछले साल जो नवंबर है वहाँ पे कट भी हुआ था, पाँच रुपये प्रति लीटर वो petrol के लिए और दस रुपये प्रति लीटर डीजल के लिए कम हुआ था, यानी कि नवंबर तक ये EXCISE DUTY और भी ज़्यादा था। खैर अभी हम सत्ताईस रुपये नब्बे पैसे प्रति लीटर दे रहे हैं petrol के लिए केंद्र सरकार को, तो वो भी जुड़ गया। इसके अलावा अगर हम लोग डीलर की बात कर ले, जो petrol पंप के डीलर है, तो इस टाइम पे जो रेट चल रहा है मैं आपको बताना चाहूँगा, एक लीटर petrol में petrol पंप डीलर्स का जो कमीशन है वो है तीन रुपये अस्सी पैसे, ये अभी रेट चल रहा है। डीजल के बारे में आपको आगे इस वीडियो में बताऊंगा। तो तीन रुपये अस्सी पैसे petrol पंप जो ओनर्स हैं उन्हें एक लीटर petrol में बचता है, और आप समझ ही सकते हो कि दिन भर में कितने लोग petrol डलाते हैं, तो एक दिन में और एक महीने में ये कितना कमाते हैं वो आप समझ सकते हो। तो अगर हम लोग जो EXCISE DUTY है और जो petrol पंप डीलर है इन दोनों अमाउंट को जोड़ दे तो वहां पर अभी कंप्लीट हो जाता है प्राइस अट्ठासी रुपये अट्ठाईस पैसे प्रति लीटर। तो यहाँ तक तो क्लियर हो गया, लेकिन हमें इतना में भी petrol नहीं मिलता। अब आता है वैट, यानी कि वैल्यू एडेड Tax, जो कि जो State गवर्नमेंट है उसके द्वारा लगाया जाता है। अगर हम लोग दिल्ली का एग्जांपल लेके चले तो दिल्ली के बारे में आपको बताना चाहूँगा कि जो एडिशनल वैट लग रहा है 19.4% ऑन petrol और 16.75% डीजल पे लग रहा है। ये सेवन्थ अप्रैल का डेटा है। तो यहाँ पे अगर हम लोग इसमें जोड़ ले तो वो हो जाता है सत्रह रुपये तेरह पैसे प्रति लीटर। और हम लोग दिल्ली सरकार को, जो दिल्ली में लोग रह रहे हैं वहां से petrol डला रहे हैं, वो दे रहे हैं। हर एक State का ये अलग अलग होता है। अब अगर हम लोग अट्ठासी रुपये अट्ठाईस पैसे में ये जो वैट है उसे जोड़ दे तो ये बन के आ जाता है एक सौ पाँच रुपये इकतालीस पैसे। तो देखो कहां से शुरू हुआ था कच्चा तेल, रिफाइन होके अलग अलग कॉस्ट और जो टैक्सेस देके आप देखो कहां तक पहुंच जाता है। तो ये होता है इन सारा डेटा मैंने आपको कंप्लीट बता दिया। अब यहाँ पे मैं ये भी क्लियर करना चाहूंगा कि आप देखते हो कि अलग अलग State में petrol और डीजल का जो प्राइस है वो अलग अलग होता है। वो अलग अलग इसलिए होता है क्योंकि हर एक State का जो वैट है, जो वैल्यू एडेड Tax का चार्जेस है वो अलग अलग होता है। और petrol और डीजल में लगने वाली जो वैल्यू एडेड Tax है, जिसके वजह से जो अलग अलग State है वहां पे प्राइस आपको डिफरेंस देखने को मिलता है। साथ ही मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो ऑयल मार्केटिंग कंपनीज है इनका रिफाइनरी भी तो हर जगह होता ही नहीं, कुछ ही जगह में इंडिया में अवेलेबल है। तो वहां से एक दूसरे State में जाना, जो State बहुत ज़्यादा दूर है, तो जो transportation कॉस्ट है वो भी कई बार बहुत ज़्यादा हो जाता है। इस वजह से भी आपको जो प्राइस है उसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलता है। और फाइनली मैं आपको डीजल के बारे में बता दूँ, डीजल में जो इस टाइम पे डीलर का जो मार्जिन है वो है एक लीटर डीजल में 2.6 यानी कि दो रुपये साठ पैसे ये मार्जिन है। तो फ्रेंड्स उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.